खाड़ी देशों में इन दिनों कतर संकट जारी है इस बीच अमेरिकी प्रेसिडेंट डॉनल्ड ट्रम्प ने कतर को लेकर गजब की चाल चली है ट्रम्प का ये मास्टर स्ट्रोक है कतर के साथ डिफेंस डील अमेरिका ने कतर को 516 फाइटर जेट बेचने की डील की है ये डील 12 अरब डॉलर में हुई है और इसी के साथ अमेरिका ने ये भी संकेत दे दिया कि वो कतर राजनएक संकट की नस्दीक से मॉनिटरिंग करेगा लेकिन अमेरिका के इस फैसले ने सौधी अरब समेथ खाड़ी देशों को हैरान कर दिया है बता दें कि इस से पहले डॉनल्ड ट्रंप ने सौधी अरब के साथ 110 अरब डॉलर के हतियार समझोते पर साइन किया था गौर तलब है कि 5 जून को सौधी अरब, बहरीन, मिश्र, UAE समेथ साथ देशों ने कतर के साथ राजनएक रिष्टे खत्म कर लिये थे जिसके बाद से खाड़ी शेत्र में संकट गहरा गया है लेकिन कतर के साथ अमेरिका के इस डील के पीछे ट्रम्प की एक बड़ी मजबूरी है खाड़ी शेत्र में अमेरिका सबसे बड़ा सैनिट हिकाना कतर में है जिसको डॉनल्ड ट्रम्प बनाए रखना चाहते हैं